एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक astrosage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन ज्योतिष यूट्यूब चैनल astrosage tv पर। हर दिन की तरह मैं नेहा राजपूत आपके सामने हाजिर हूँ लेकर साप्ताहिक राशिफल। इस वीडियो में बात करेंगे 20 से 26 जनवरी के साप्ताहिक राशिफल के बारे में, जानेंगे किन राशि के जातकों को इस सप्ताह मिलेंगे मनचाहे फल। हमारा जो इस साप्ताहिक राशिफल की वीडियो होती है, इसमें आप जान पाते हैं कि यह सप्ताह आपके लिए जो है कैसा रहने वाला है, आपका जीवन अच्छी तरह से चलता रहे और आप हर परेशानी से दूर रहे, यह आशा रखते हुए हम हर हफ्ते आपके लिए साप्ताहिक राशिफल लाते हैं। इस जो वीडियो है इसमें ग्रह नक्षत्रों की चाल आप पर कैसा प्रभाव डालेगी, आपको किन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, आपका आर्थिक, सामाजिक, पारिवारिक और प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आपके ऐसे बहुत सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलता है। राशि के अनुसार जानते हैं कि कैसा रहेगा आपके लिए जो है साप्ताहिक राशिफल, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि यह जो राशिफल हम आपको बताते हैं आपकी चंद्र राशि पर आधारित होता है। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस सप्ताह के हिंदू पंचांग के साथ। हिंदू पंचांग के अनुसार इस सप्ताह की शुरुआत माघ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को अनुराधा नक्षत्र में होगी। वहीं सप्ताह का जो अंत है वो माघ माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि को धनिष्ठा नक्षत्र में होगा। 20 से 26 जनवरी के सप्ताह में कई महत्वपूर्ण त्योहार भी आएंगे, व्रत आएंगे, जिनकी जानकारी हम आपको अब देते हैं। सबसे पहले तो षटतिला एकादशी। इस दिन लोग भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। इस दिन तिल का विशेष महत्व बताया गया है और छह प्रकार से तिलों का उपयोग किया जाता है। इनमें तिल से स्नान, तिल का उपटन लगाना, तिल से हवन, तिल से तर्पण, तिल का भोजन और तिलों का दान किया जाता है। इसीलिए इसे षटतिला एकादशी कहते हैं। यह जो है 20 जनवरी को मनाई जाएगी, यानी सप्ताह के शुरुआती दिन में ही। उसके बाद है इस हफ्ते प्रदोष व्रत भी। प्रदोष व्रत को हम त्रयोदशी व्रत के नाम से भी जानते हैं। यह जो व्रत होता है यह माता पार्वती और भगवान शिव को समर्पित है। पुराणों के अनुसार इस व्रत को करने से बेहतर स्वास्थ्य और लंबी आयु की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार प्रदोष व्रत जो है एक साल में कई बार आता है, प्राय महीने में दो बार आता है। इस सप्ताह 22 जनवरी को प्रदोष व्रत मनाई जाएगी। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद है मासिक शिवरात्रि भी इस सप्ताह। शिवरात्रि जो है वो शिव और शक्ति के संगम का एक पर्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर महीने कृष्ण पक्ष के चौदहवें दिन को मासिक शिवरात्रि मनाई जाती है। यह पर्व जो है उपासक को अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करने में मदद करता है। इस सप्ताह जो है 23 जनवरी को मासिक शिवरात्रि मनाई जाएगी। और है इस हफ्ते आपको माघ अमावस्या भी मिलेगा।
हिंदू पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की आने वाली अमावस्या को माघ अमावस्या या मौनी अमावस्या कहते हैं। इस दिन मनुष्य को मौन रहना चाहिए और गंगा, यमुना या अन्य पवित्र नदियों, जलाशय अथवा कुंड में स्नान करना चाहिए। इस दिन स्नान और दान पुण्य का विशेष महत्व है। इस सप्ताह 24 जनवरी को माघ अमावस्या है। इसके अलावा जो कुछ खास चीजें इस सप्ताह होने वाली हैं वो है 23 जनवरी यानी गुरुवार को सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाएगी और 26 जनवरी रविवार को देश भर में इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस को जो है धूमधाम से मनाया जाएगा। तो ये कुछ चीजें हैं जो इस सप्ताह में देखने को मिलेंगी 20 से 26 जनवरी के बीच। कुछ ग्रहों का गोचर भी होगा, उसके बारे में जानकारी देते हैं, फिर हम चलेंगे राशिफल पे। सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा जो है वृश्चिक राशि में स्थित होंगे। इसके बाद धनु, मकर और कुंभ राशियों में गोचर करेंगे। सप्ताह का अंत कुंभ राशि में जो है चंद्र के गोचर से होगा। चंद्रमा के अलावा इस सप्ताह 24 जनवरी को शुक्रवार को यानी कि शनि का मकर राशि में गोचर हो रहा है। शनि का मकर में गोचर करना बहुत सारी जो है राशियों पर प्रभाव डालेगा और बहुत सारे लोगों के जीवन बदलने वाले हैं। जो है आपको देखना चाहिए कि हम राशिफल की वीडियो डालेंगे और लेख भी आपके लिए लेकर आएंगे, उसमें बताएंगे कि शनि का जो मकर राशि में गोचर है उसका क्या प्रभाव पड़ेगा आपकी जीवन पर। ये जो सभी ग्रहों का गोचर है, जैसे चंद्रमा का हो गया, शनि का हो गया, इस पूरे हफ्ते आपको प्रभावित करेंगे और सभी जातकों के जीवन पर इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो ये जानकारी हमने आपको दी है पूरे सप्ताह का, एक हमने आपको शॉर्ट में बता दिया कि क्या-क्या चीजें होने वाली हैं। हमने आपको ग्रहों की स्थिति भी बताई और हमने आपको बताया कि क्या-क्या जो है तीज त्योहार भी आने वाले हैं। अब बारी है राशिफल की, और हम जो ये राशिफल बताएंगे ये आपकी चंद्र राशि पर आधारित होगा। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कुंभ राशि के जातकों के बारे में, यानी अंग्रेजी में कहते हैं कुंभ को एक्वेरियस। तो एक्वेरियंस के बारे में जानते हैं कैसा बीतेगा 20 से 26 जनवरी के बीच का जो है ये 7 दिन आपके लिए। इस सप्ताह की शुरुआत में जो है चंद्रमा आपकी राशि से दशम भाव में रहेगा। दशम भाव में चंद्रमा के गोचर के चलते कार्य क्षेत्र में आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। यदि आप अपनी मनपसंद जगह पर ट्रांसफर चाहते थे तो आपको उसमें सफलता मिल सकती है। वहीं आपके काम को देखकर जो आपका बॉस है इस सप्ताह बहुत खुश होगा। इसके बाद चंद्रदेव जब आपके एकादश भाव में जाएंगे तो आपको पारिवारिक जीवन में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस दौरान आपकी माता को हेल्थ रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन चिंता की बात नहीं है, दवाइयों का सेवन करके वह जल्द ही ठीक भी हो जाएंगी। सप्ताह के मध्य में चंद्रमा आपके द्वादश भाव में गोचर करेगा। इस गोचर के चलते आपके पिता को अनचाही यात्राओं पर जाना पड़ सकता है। यह यात्राएं जो है निजी कारणों से भी हो सकती हैं और काम को लेकर भी। सप्ताह के अंत में चंद्रमा आपके प्रथम भाव में होगा। इस भाव में चंद्र के गोचर के दौरान इस राशि के अविवाहित जातकों को शादी के अच्छे प्रस्ताव मिल सकते हैं। वहीं जो जातक शादीशुदा हैं उनके जीवन साथी को कुछ ऐसे अवसर मिल सकते हैं जिससे आपके जीवन में भी सकारात्मक बदलाव आएंगे।
प्रेम में पड़े इस राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह जो वैसे तो सामान्य रहने की उम्मीद है, लेकिन लवमेट के परिवार के किसी सदस्य से इस दौरान आपका झगड़ा हो सकता है, मतभेद हो सकता है। हालांकि परिस्थितियों को समझकर आप बात को बाद में संभाल भी लेंगे। वहीं इस राशि के जो मैरिड लोग हैं उनकी बात करें तो उनके जीवन में कुछ परेशानियां इस दौरान आ सकती हैं। आप अपने जीवन साथी से छोटी-छोटी बातों को लेकर झगड़ सकते हैं और खुद को सही साबित करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के बीच बातचीत बंद हो जाए ऐसा भी संभव है। हालांकि अपने गुस्से पर काबू रखें, आप हर तरह की परेशानी से बच सकते हैं। ऑफिस या किसी भी बात का गुस्सा अपने जीवन साथी पर निकालने से अच्छा होगा कि इन बातों के समाधान के लिए आप उनसे चर्चा करें। उपाय के तौर पर सुबह के समय श्री शनि गायत्री मंत्र का जाप करें, इससे आपको परेशानियां जो थोड़ी बहुत हैं वो दूर हो जाएंगी। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं 5 में से 3.5 स्टार। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कैसा बीतेगा कुंभ राशि के जातकों के लिए 20 से 26 जनवरी के बीच का ये 7 दिन। तो अगर दी गई जानकारियां आपको पसंद आई हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। इसके अलावा सबसे पहले तो आप सभी हमारे दर्शकों को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं और जितने भी तीज त्यौहार हैं उनके लिए भी आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। बाकी यह जो राशिफल हमने आपको बताया, अगर किसी को अपनी राशि नहीं पता तो वो क्या करे, आपको हमारे वेबसाइट www.astrosage.com पर जाना है या फिर आप हमारे मोबाइल ऐप astrosage कुंडली को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर। दोनों जगह पर आपकी राशि का पता चलेगा, आप अपनी कुंडली बना सकते हैं मुफ्त में बिना किसी पैसे का भुगतान किए हुए। तो सारी सुविधाएं सिर्फ आपके लिए हैं, इसका लाभ उठाएं और साथ ही वीडियो को शेयर भी किया करें अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी पता चले कि आने वाला समय उनके लिए कैसा है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और किसी का दिल मत दुखाइए। नमस्कार।